बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम viewers, welcome to my channel. आज हम बहुत ही खूबसूरत स्टाइलिश सा Applique work में स्लीव का डिज़ाइन बनाएंगे और मैं बहुत ही मुख्तलिफ़ तरीके से, बहुत आसान तरीके से आपको Applique sleeve का डिज़ाइन बनाना बताऊंगी इस वीडियो में। सो, सबसे पहले हम स्लीव का डिज़ाइन बनाने के लिए स्लीव का फैब्रिक लेंगे और स्लीव की मैंने कटिंग ऑलरेडी कर ली है, ठीक है। इसकी बॉटम वाली साइड है। सो, जब हम स्लीव के फैब्रिक की कटिंग करेंगे तो हम 1.5 इंच एक्स्ट्रा फैब्रिक रखते हुए इन स्लीव की कटिंग कर लेंगे और फिर बॉटम वाली साइड पे इस तरह से लेस को रखते हुए स्टिच करेंगे। जो फैब्रिक है स्लीव का वो सीधी साइड है और जो लेस है वो बैक साइड है और इस तरह से लेस की बैक साइड को रखते हुए हम किनारे वाली साइड से बिल्कुल स्ट्रेट स्टिच कर लेंगे। बिल्कुल स्ट्रेट स्टिच करने के बाद जो एक्स्ट्रा हमने फैब्रिक रखा था बाहर वाली साइड पे, इसको इस तरह से टर्न करते हुए स्टिच कर लेंगे, ठीक है। लेस को हमने स्टिच कर लिया, फैब्रिक भी स्टिच हो चुका है। लेस को फिर हम बाहर वाली साइड पर रखेंगे, टॉप से भी स्टिच कर लेंगे। सो Applique कट वर्क बनाने के लिए मैंने कैनवस पेपर लिया, ठीक है। पेपर नहीं, कैनवस पेपर लिया है मैंने और इसकी विड्थ और जो लेंथ है बिल्कुल सेम है, एट इंच विड्थ है और एट इंच इसकी लेंथ है। अब कैनवस पेपर की सीधी साइड पे इस तरह से हम इसे कॉर्नर वाली साइड पे फोल्ड कर लेंगे, ठीक है। फोल्ड करने के बाद अगेन हम दोबारा से इस तरह से फोल्ड करेंगे और फिर दोबारा से अगेन हम इसी तरह से फोल्ड कर लेंगे, ठीक है। इस तरह से हम इसे फोल्ड कर लेंगे। फोल्ड करने के बाद जो इसकी, ठीक है, बंद साइड है वो अपनी तरफ कर लेंगे, जिस जिस साइड से हमने डिज़ाइन बनाना है। जो इस कॉर्न की ओपन साइड है वो हम बाहर वाली साइड पे रखेंगे, ठीक है। जो बंद साइड है वो अपनी तरफ रखेंगे और इस साइड से हम डिज़ाइन बनाना स्टार्ट करेंगे। हम स्केच बनाएंगे सबसे पहले Applique कट वर्क का। सो, जब तक मैं ये Applique कट वर्क का स्केच बना रही हूँ, ड्रॉ कर रही हूँ, अगर आप नए तो मेरे चैनल को प्लीज़ ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को भी ज़रूर लाइक और शेयर कीजिएगा और कमेंट्स में भी अपनी अच्छी से राय ज़रूर दीजिएगा, ठीक है। मुझे ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट करें, मुझे अब आपके सपोर्ट की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, ठीक है। इस तरह से हम कंप्लीट जो इसका स्केच है वो रेडी करेंगे। बहुत ही आसान है, जिन्हें ड्राइंग नहीं आती वो भी बहुत आसानी से बना सकते हैं और एक ही टाइम में बहुत ही खूबसूरत सा ये डिज़ाइन बन जाएगा, ठीक है। इस तरह से हम इसे ड्रॉ कर लेंगे कंप्लीट। आप इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं, ठीक है। इस तरह से हमने इसे रेडी कर लिया, बहुत ही आसान है ये। सो अब हम इसकी कटिंग करेंगे और जो हमने कटिंग करनी है स्केच की वो बहुत ही केयरफुल होकर करनी है, ठीक है। इस तरह से हम बिल्कुल आउटलाइन के साथ साथ इस स्केच की कटिंग कर लेंगे और एक ही टाइम में बहुत ही खूबसूरत सा ये डिज़ाइन बन जाएगा, ठीक है। मैं सिर्फ आपको वन साइड स्लीव के वन साइड का कट वर्क कटिंग करना बताऊंगी। सो इस तरह से आउटलाइन के साथ साथ हम इसे कटिंग करेंगे, जो एक्स्ट्रा कैनवस पेपर है उसे रिमूव कर लेंगे, ठीक है। आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आप नए तो मेरे चैनल को प्लीज़ ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा, मुझे आपके सपोर्ट की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है।
और हमें अपनी दुआओं में ज़रूर याद रखिएगा, ठीक है। इस तरह से फिर हम इसे कंप्लीट कटिंग कर लेंगे और इस साइड से जो टकोन है उस उस साइड से भी हम कटिंग करेंगे और जो हमने फ्लावर ड्रॉ किया है उसकी पीटल्स ड्रॉ की इनके सेंटर पे इस साइड से भी हम इसे बिल्कुल बराबर रखते हुए हम इसे कटिंग करेंगे। सो इस तरह से हमने इस कट वर्क को कंप्लीट कटिंग कर ली है, ठीक है। एक ही टाइम में देखें मैंने इसे कटिंग कर लिया, आप भी इसे कटिंग कर सकते हैं। बहुत ही खूबसूरत ये स्लीव का डिज़ाइन है। सो इस तरह से कटिंग करने के बाद अब हम फैब्रिक ले लेंगे, ठीक है। ये मेरे पास कॉटन का फैब्रिक है, इसकी बैक साइड पे इस तरह से मैंने प्रेस की मदद से अच्छे से इसे इस कट वर्क को पेस्ट कर लिया। अब हम सीज़र लेंगे, ठीक है। ये डिज़ाइन बनाने के लिए हमें स्मॉल सीज़र चाहिए और इस तरह से सीज़र के साथ जो एक्स्ट्रा फैब्रिक है कट वर्क की बाहर वाली साइड पे थोड़ा सा फैब्रिक छोड़ेंगे, जितना फैब्रिक पेस्ट हो जाए बाकी फैब्रिक को हम इस तरह से कटिंग कर लेंगे, ठीक है। कंप्लीट हम इस साइड से कटिंग करेंगे, ठीक है। कम कटिंग करने के बाद फिर इनके सेंटर में जहाँ तक इनका कॉर्नर है वहाँ तक हम बिल्कुल सेंटर से फैब्रिक कटिंग करेंगे दोनों साइड से। और जो फैब्रिक है वो भी हम बहुत ही खूबसूरती से कटिंग करेंगे ताकि बहुत ही खूबसूरत सा हमारा ये कट वर्क का डिज़ाइन बने। इसी तरह से हम बिल्कुल सेंटर तक कट लगाएंगे जहाँ तक कॉर्नर है, ठीक है। जो डिज़ाइन है बहुत ही दिल कर रहा था मेरा ये Applique work करने को, कट वर्क बनाने के लिए। सो मेरे पास फिर अम्मी की शर्ट का फैब्रिक था तो मैंने उसी के ऊपर स्लीव के ऊपर ये डिज़ाइन बनाया। हालांकि मेरी अम्मी ने मना किया था जो मेरी स्लीव है बहुत सिंपल बनाना, क्योंकि काम के दौरान अम्मियाँ जो स्लीव है वो ऊपर कर लेती तो इसलिए वो मना कर रही थी, लेकिन फिर भी मैंने ये डिज़ाइन बना दिया। अब हो सकता है मैं भी वो गुस्सा करे, लेकिन फिर भी मैंने ये डिज़ाइन बना दी है। सो इस तरह से फिर हम ग्लू स्टिक लगाते हुए इस फैब्रिक को पेस्ट कर लेंगे इस कट वर्क के ऊपर कंप्लीट। इसी तरह से फिर हम इन इस साइड से भी ग्लू स्टिक लगाएंगे और इस साइड से हम इस फैब्रिक को पेस्ट कर लेंगे कैनवस पेपर के ऊपर। सो इस तरह से वन साइड से पेस्ट कर लिए, बाकी जो कॉर्नर उन साइड पे भी हम इसी तरह से फैब्रिक कटिंग करते हुए इन्हें भी हम पेस्ट कर लेंगे। सो इस तरह से फोर साइड से हमने इन्हें पेस्ट कर लिया। अब जो सेंटर का फैब्रिक है, ठीक है, इसे भी हम बिल्कुल इसी तरह से सेंटर से कटिंग करेंगे। जिस तरह से हमने इसे ड्रॉ किया सेम इसी तरह से हमने इसे पेस्ट करना है, फिर ही डिज़ाइन खूबसूरत बनेगा, ठीक है। इस साइड से भी सेंटर से हम कटिंग कर लेंगे और जो फ्लावर की हमें छोटी छोटी पीटल्स नज़र आ रही है इन्हें हमने कटिंग नहीं करना, बस इनके सेंटर में हम छोटे छोटे से कॉर्नर तक कट लगा लें। जहाँ तक ये डिज़ाइन का कॉर्नर वहाँ तक हम इन्हें कट लगा लेंगे, बिल्कुल सेंटर में लगाएंगे ताकि जो हम फैब्रिक पेस्ट करें तो आसानी से वो पेस्ट हो हो जाए। सो इस तरह से इनके सेंटर में कट लगाने के बाद दोबारा से इन्हें हम यू एच यू लगा लेंगे या ग्लू स्टिक लगा लेंगे और फिर हम इन्हें इसी तरह से पेस्ट कर लेंगे जिस तरह से ये डिज़ाइन है, ठीक है। ये मैंने यू एच यू लगा ली, ग्लू स्टिक लगा ली इसे और इनके किनारों को इसी तरह से हम पेस्ट करते जाएंगे कैनवस पेपर के ऊपर।
सो इस तरह से तमाम जो फैब्रिक है उन्हें हम पेस्ट कर लिए। उनके सेंटर में जो टकोन है, ठीक है, उन्हें भी हम इसी तरह से कटिंग करेंगे। इन्हें हम पहले सेंटर से कटिंग करेंगे, फिर इनके कॉर्नर तक फोर साइड से हम इन्हें कटिंग करेंगे, ठीक है। इस तरह से फिर हम फोर साइड से इन्हें कटिंग करेंगे। इन्हें भी हम ग्लू स्टिक लगाएंगे, इन्हें भी हम इसी तरह से, इन सबको भी इसी तरह से हम सेम पेस्ट कर लेंगे। सो इस तरह से हमने इन्हें पेस्ट कर लिया इन सबको। तो इस तरह से जो हमारा कट वर्क है वो बहुत ही खूबसूरत सा ये रेडी हो चुका है। ऐसे लग रहा है जैसे वेलवेट के ऊपर हमने ये इसे पेस्ट किए, बहुत ही खूबसूरत लग रहा है। सो इस तरह से फिर हमने दो जो कट वर्क है उन्हें रेडी कर लिया। अब हम स्लीव का फैब्रिक लेंगे, ठीक है। जो हमने पहले लेस को स्टिच किया था वो इसलिए स्टिच किया था ताकि जो हमारा कट वर्क है बिल्कुल सेंटर में स्टिच हो, ठीक है। इस तरह से फिर हम ये कट वर्क लेंगे स्लीव के बिल्कुल सेंटर में इस तरह से रखते हुए हम इन्हें भी, ठीक है, U H sorry glue stick लगाऊंगी मैं और इसे भी हम पेस्ट कर लेंगे। और थोड़ी थोड़ी सी ग्लू स्टिक लगानी जस्ट किनारे वाली साइड पर, हमने सिर्फ इसे पेस्ट करना है ताकि जब हम इसे स्टिच करें तो आसानी से स्टिच हो जाए। तो कंप्लीट इस तरह से हम इसकी बैक साइड पे, ठीक है, ग्लू स्टिक लगाते हुए इसे पेस्ट कर लेंगे। और मशीन के बॉबिन में मैंने रेड कलर का जो थ्रेड है वो फिल कर लिया। मशीन के ऊपर वाली साइड पर हम जो सिंपल नलकी लेंगे ब्लैक कलर की, और मशीन के ऊपर वाली साइड पर और सुई में हम इस तरह से सिंपल धागा डालते हुए इसे स्टिच करना स्टार्ट करेंगे। बिल्कुल किनारे के साथ साथ हम इसे स्टिच कर लेंगे। अगर ठीक है, अगर आप मशीन से नहीं स्टिच करना चाहते तो आप सुई की मदद से छोटे छोटे stichting लगाते हुए भी इसे आप स्टिच कर सकते हैं। सो इस तरह से फिर हम इसे कंप्लीट, ठीक है, पेस्ट करने के बाद किनारे वाली साइड पे इसी तरह से कंप्लीट हम इसे स्टिच कर लेंगे, ठीक है। ये डिज़ाइन आप टीवी देखते हुए बना सकते हैं। जब कट वर्क को पेस्ट करना हो तो आप कोई भी अपना फेवरेट ड्रामा देखते हुए भी इस कट वर्क का जो फैब्रिक है उसे ग्लू स्टिक लगाते हुए पेस्ट कर सकते हैं। सो इस तरह से हमने इन्हें स्टिच कर ली है। सो इस तरह से दोनों बाजू जो हैं वो रेडी हो चुके, दोनों स्लीव का जो फैब्रिक है वो डिज़ाइन के साथ रेडी हो चुका है। और आप मेरे चैनल पे विज़िट भी कीजिएगा, आपको हर तरह के डिज़ाइन मिल जाएंगे स्लीव के, ट्राउज़र के और नेक डिज़ाइन। और मेरे चैनल को प्लीज़ ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। जहाँ भी अपना ख्याल रखें, दुआ में याद रखें। अल्लाह हाफिज़।